जैई श्रीमन नारायन जो टिपणी मैं देने जा रहा हूँ वह रामानुजदास श्रीमन गट्टु वेनु गोपाल स्वामी द्वारा दी गई है 34 गुर्त्रय विभाग योग श्लोग 11 सर्वद्वारेशु देहेस्मिन प्रकास वुपजायते ज्ञानम यदा तदा विद्यात विवृद्धं सत्वमित्युता वूम् कान जीब और तोचा के माध्यम से दुनिया का सच्चा ज्यान प्राप्त कर रहे हो तो यह संकेत है कि तुम्हारे बीतर सत्वगुन प्रबल है इसलिए सत्वगुन को विक्सित करने तथा रजोगुन और तमोगुनों को वश्मि करने के लिए और इन तीनों गुनों के बंधन से बचने के लिए आए हम अपने सभी कार्यों को श्रीक्रिष्न परमात्मा या श्रीमन नारायन की सेवा के रूप में करें श्रीमन नारायन के हातों में यंत्र मन कर काले करें श्रीक्रिष्न परमात्मा की सिछाओं का ध्यान करते हुए आईए हम श्रीमान नारायन को प्राप्त करने के उद्देश से अपने सरीर का सर्वत्तम उव्योग करना शुरू करें आईए हम श्रीमत नारायन के प्रदी समर्पन करें और श्रीक्रिष्ण पर्मात्मा के वच्णों को श्लोक के रूप में वैसे ही दोराएं जैसे वे हैं सर्वद्वारे शुदेहे स्मिन प्रकास वुपजायते ज्यानम्यदा तदा विद्यात विवरुद्धम सत्वमित्युता श्रीमत भगवत गीता का संपून सार श्रीक्रिष्ण पर्मात्मा द्वारा अध्याय 18 स्लोक 65 से 70 में आठ कार्य करने के लिए दिया गया है श्रीक्रिष्ण कहते हैं मुझे वे लोग पसंद है जो इन आठो बातों का पालंग करते हैं मैं उन भक्तों की हर प्रकार से रक्षा करूंगा श्रीक्रिष्ण पर्मात्मा द्वारा बोली गई संपून भगवत गीता को सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं करिशेवचनम्तव जिसका अर्थ है क्रिष्ण मैं वैसा ही करूंगा जैसा आप कहेंगे यही कारण है कि श्रीक्रिष्ण ने अर्जुन को सभी प्रकार की सफलताएं और जीत प्रदान की है आए प्रमात्मा को वचन दे कि हम इन आठ करमों का पालंग करेंगे ऐसी कोई पूजा तप या यग्य नहीं है जो प्रमात्मा को यह सब्द देने से बढ़कर हो मैं कहूंगा कि यह आठ प्रत्याएं हमें करनी चाहिए कृपया आप सभी इने अपने दिल और दिमाग में सोचे इस प्रकार श्रीक्रिष्ण को अपना वचन देते हुए आए हम सभी श्रीक्रिष्ण के सुंदर चहरे को खुशी से चमकते हुए देखें और आनन्द का अनुभव करें यह है हमारे आठ वचन हमारा पहला वचन हे श्रीमन नारायन जैसा आपने निर्देश दिया मैं हमेशा आपका ध्यान करूंगा और आपके बारे में सोचूंगा हमारा दूसरा वचन हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने सला दी मैं हमेशा आपका भक्त रहूंगा हमारा तीसरा वचन हे श्रीमन नारायन, मैं अपने सभी कार्य आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्ठी के लिए करूँगा हमारा चौथा वचन हे श्रीमन नारायन, जैसा कि आपने अनुसरन करने के लिए कहा था मुझे पूरा विश्वास है कि मैं आपका हूँ और मैं हमेशा अपने हाथ जोड़ूँगा और आपको नमस्कार करूँगा हमारा पांच हुआ वचन हे श्रीमन नारायन, मुझे आपके शब्द मामे कम सरणम रज़़ याद आते हैं जो आपने सिर्फ और सिर्फ आपको ही समर्पन करने को कहा था श्रीमन नारायन, मैं केवल आपके प्रती समर्पन करता हूँ हमारा छट्टा वचन हे श्रीमन नारायन, मुझे आपके सब्द मा सुचह याद आते हैं कि आप हमें शोक न करने का आस्वाशन दे रहे हैं मैं अब शोक नहीं करूँगा हमारा सात्वा वचन श्रीमन भगवत गीता देकर हम सभी परकृपा की है और आशिरवात दिया है मैं कम से कम एक स्लोक पढ़ने या सुनने का वादा करता हूँ हमारा आठवा वचन हे श्रीमन नारायन, आपने सारी मानवता को गीता प्रतान की मैं गीता में आपके दिव्य सब्दों को उन भक्तों तक फैलाने का प्रयाश करूँगा जो गीता से अप परिचित है हमने अभी अभी परमात्मा को आठ वचन दिये हैं प्रति दिन स्रीमन नारायन को यह वचन देना कि हम वैसा ही करेंगे जैसा वे कहेंगे अपने आप में एक महान पूजा है आईए हम उसे अपने अटल विश्वास के साथ अपना वचन दे जिसका अर्थ है श्रीमन नारायन मैं आपके निर्देशों के अनुशार काले करूँगा सर्वं श्रीक्रिष्नार्पन्नस्तु जै श्रीमन नारायन तदा विद्यात विव्रुद्धं सत्वमित्युता वूम् सर्वद्वारे शुदेहे स्मिन प्रकास वुपजायते ज्ञानम्यदा तदा विद्यात विव्रुद्धं सत्वमित्युता जै श्रीमन नारायन सभी भक्तों से विशेश अनुरोद हम अपने जीवन में सभी चीजों में ततकाल और सफल परिणाम चाहते है इसे प्राप्त करने के लिए आए प्रति दिन एक मिनट व्यतीत करें और नारायनस्त्रम का पार्ट करें नारायनस्त्रम प्राप्त करने के लिए नारायनस्त्रम वेबसाइट पर जाएं जो की है www.narayanastrum.org और registration में अपना नाम और email प्रदान करें आपके द्वारा प्रदान की गई email पर आपको नारायन अस्तरम PDF प्राप्त होगा PDF में एक रमायन स्लोक एक गीता स्लोक और एक विष्णु नाम है इन में से तीन को एक साथ मिलकर नारायन अस्तरम कहा जाता है हर किसी को इन स्लोकों का एक अलग संयोजन मिलता है जब 24,000 भक्तों के साथ हर कोई प्रति दिन अपने नारायन स्त्रम को पढ़ते या सुनते है संपूर्ण रमायन परायन की एक माला श्रीमत भगवत गीता परायन की 33 माला श्री विश्नु सहस्त्रणाम स्त्रोत परायन की 24 माला प्रति दिन पूर्ण होती है यह इतना उलेखनी है और असाधारन परिणाम है जो हर दिन ऐसा करने से सामने आता है इसलिए आप और आपके परिवार के सदश्य तुरंत जाएं और अपना नारायन स्त्रम प्राप्त करें जै श्रीमन नारायन